जहाँ इस वक्त की सबसे बड़ी Dastak है कि काशी की gyanvapi masjid के नीचे बड़ा मंदिर था। बड़ी खबर है, gyanvapi masjid को लेकर ASI की रिपोर्ट आज सामने आ गई है। जीपीआर सर्वे पर ASI ने कहा है यहां पर एक बड़ा भव्य हिंदू मंदिर था। अभी के ढांचे यानी मस्जिद के पहले एक बड़ा हिंदू मंदिर मौजूद था। आप इस खबर पर पूरी जानकारी अब सुनेंगे, क्योंकि हम आपको बताएंगे कि ASI की इस रिपोर्ट में आखिर है क्या। ये एक्सक्लूसिव जानकारी हम आपको दे रहे हैं। मंदिर होने के 32 से ज्यादा प्रमाण मिले हैं। ASI की सर्वे रिपोर्ट में कही गई है 32 से ज्यादा प्रमाण। बताया गया है कि 32 ऐसे शिलालेख मिले हैं जो पुराने हिंदू मंदिरों के हैं। रिपोर्ट ASI की कहती है कि हिंदू मंदिर के खंभों को थोड़ा बहुत बदलकर नए ढांचे के लिए इस्तेमाल किया गया। ASI के मुताबिक वर्तमान में जो ढांचा है उसकी पश्चिमी दीवार पहले के बड़े हिंदू मंदिर का हिस्सा है। विष्णु शंकर जैन से बात कर रहे हैं हमारे सहयोगी अभिषेक, सुनिए।
जहां पे उस टेम्पल को हटा के एक मस्जिद का रूप देने की कोशिश की गई है। और ASI ने यह भी कहा है कि इस तथाकथित मस्जिद में जो पिलर्स हैं वो पिलर्स हिंदू मंदिर के पिलर्स हैं जो प्री एक्जिस्टिंग स्ट्रक्चर ऑलरेडी वहां पे हुआ करता था। और साथ ही वहां पे सर्वे के दौरान एक शिलालेख मिला था जिसको उन्होंने मिटाने की कोशिश की है। उस शिलालेख में भी बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो डिस्ट्रक्शन और रिकंस्ट्रक्शन और इन सारी बातों को लेके उसमें ऑलरेडी मेंशन्ड है।
कुछ उसका टाइम पता चला है कि जो पहले का मंदिर है वो कब का है और जो पास
देखिए, इसके बारे में तो ASI ने इसके बारे में कोई बात नहीं की है कि पहले का मंदिर कब का है। उन्होंने कहा है कि यहाँ पे एक प्री एक्जिस्टिंग स्ट्रक्चर था जो एक हिंदू टेम्पल का स्ट्रक्चर है और सत्रहवीं शताब्दी के आसपास उसको भग्नावशेष करने की, उसको डिमोलिश करने की कोशिश की गई है और उसी की काफी चीजों को इस्तेमाल करके इस मस्जिद में प्रयोग किया गया।
आ, क्या शिवलिंग का कोई जिक्र या फिर तहखाने का कोई जिक्र है क्या?
तहखाने के बारे में मैंने आपको बताया भी था, उसमें तहखाने में स्पष्ट रूप से उन्होंने कहा है कि तहखाने में बहुत सारी ऐसी चीजें मिली हैं जिसमें हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियां हैं और तहखाने में जो पिलर्स हैं वो भी हिंदू मंदिर के पिलर हैं। तो ASI की जो कंक्लूसिव फाइंडिंग है वो ये है कि यहाँ पे एक प्री एक्जिस्टिंग स्ट्रक्चर स्टैंड।
आखिरी सवाल ये बताइए कि क्या मंदिर को तोड़ करके उसके ही भग्नावशेष से ये बनाया गया है, लिखा गया है?
नहीं, देखिए, ASI ने ये वर्ड नहीं यूज किया है, पर ASI का जो कंक्लूजन है तो ASI ने कहा है कि यहाँ पे एक प्री एक्जिस्टिंग स्ट्रक्चर था जो हिंदू मंदिर का स्ट्रक्चर था और सत्रहवीं शताब्दी में उसको तोड़ने की कोशिश की गई है।
बहुत शुक्रिया। तो हमारे साथ थे विष्णु जैन, जिन्होंने साफ साफ बताया कि ASI ने इसे पहले का बड़ा भव्य हिंदू मंदिर करार दिया है और उसके बाद उसके ऊपर अभी का ढांचा बनाया गया है। कुमार अभिषेक, वाराणसी, aaj tak.
और aaj tak के पास एक्सक्लूसिव रिपोर्ट है ये पूरी। हम आपको बताएँ एक एक करके पूरी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। पिलर के नक्काशियों को मिटाने की कोशिश, ये सब कुछ ASI की रिपोर्ट में है। मंदिर होने के 32 से ज्यादा प्रमाण मिले हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि मस्जिद के भीतर हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियाँ मिली हैं। हिंदू मंदिर के 32 से ज्यादा शिलालेख मिले हैं। और यह भी कहा गया है कि जो उस मंदिर के पहले से शिल्पकारी थी, उन्हीं पिलर्स को नए ढांचे में इस्तेमाल भी कर लिया गया है, उन खंभों को। ये बड़ी खबर इस वक्त की हम आपको बता रहे हैं। 32 से ज्यादा प्रमाणों के साथ मस्जिद के भीतर हिंदू देवी देवताओं की मूर्ति मिली है। ये सब कुछ इस रिपोर्ट में मंदिर के खंभे का मस्जिद बनाने में इस्तेमाल कर लिया गया है, ये भी रिपोर्ट में बताया गया है। 32 से ज्यादा प्रमाणों की चर्चा है। और आपने सुना विष्णु जैन जो कि वकील है इस पूरे मामले में, उन्होंने ये कहा कि तहखाने में मूर्ति मिली है जो मिट्टी से दबाई गई है, इसका भी जिक्र है। जो जानकारी वहाँ पर थी, तारीख थी, उसे मिटाने की कोशिश की गई है, ये भी ऑन रिकॉर्ड डाल दिया गया है। हमारे साथ हमारे तमाम सहयोगी अलग-अलग जगहों से जुड़ रहे हैं। कुमार अभिषेक हमारे सहयोगी तो पहुँच गए हैं वहाँ पर और वो पूरी जानकारी हमें हमें दे रहे हैं। इस बीच संजय हमारे साथ जुड़ गए हैं। संजय, क्या कुछ कहा गया है, क्या प्रामाणिक रूप से ये सर्वे रिपोर्ट ये कह रही है कि पहले मंदिर था, तोड़ा गया, उसके खंभों को इस्तेमाल करके मस्जिद बना दी गई?
जी हाँ बिल्कुल, इसमें जो पत्थर मिले हैं, सबसे बड़ी चीज जो शिलालेख हैं वो सोलह की बात कहते हैं, जिसका अगर हम ये देखें कि संवत सोलह की बात है तो इसमें अगर हम करें तो 1613 ईस्वी बनती है और जिस समय का ये जिक्र है जनवरी एक, उस दिन फ्राइडे था। और साथ ही रिपोर्ट ये कहती है कि वहां एक भव्य और बड़ा हिंदू मंदिर था, क्योंकि वहां की पश्चिमी और उत्तरी दीवारों में जो चीजें मिली हैं उसमें घंटियाँ हैं, कलश हैं और दीपक बने हुए हैं। बहुत सारे हिंदू जो मंदिरों में चिन्ह होते हैं, मूर्तियों के चिन्ह हैं, उनको डिस्ट्रॉय किया गया है, तोड़ा गया है, उनके ऊपर बड़ी प्लास्टर की लेयर चढ़ाई गई है और कई खंबे ऐसे मिले हैं मस्जिद में जो मंदिर के खंबे होने का उनका प्रमाण है। तो कुल मिलाकर ये रिपोर्ट ये बताती है कि वहां एक भव्य मंदिर था और साथ ही एक शिलालेख मिला है जिसमें मुक्ति मंडपम उसका नाम है। जब हम ये जो याचिका दायर की गई है जिसमें विष्णु शंकर जैन, हरिशंकर जैन जिसके वकील हैं, उनका ये कहना है, याचिका में लिखा गया है कि ये पूरा क्षेत्र जो काशी का क्षेत्र है, भगवान शिव का अविमुक्त क्षेत्र है और उस अतिशय अविमुक्त क्षेत्र में ये भगवान शिव का निवास है, ये पुरानी उनकी स्थली है और इसलिए भगवान शिव की तरफ से, विश्वनाथ जी की तरफ से ये याचिका डाली गई थी और ये कहा गया था कि उन्हें उनकी जमीन, उनकी संपदा, उनके रहने की जगह लौटाई जाए, क्योंकि ये कालांतर में जिस समय मुगलों
एक सेकंड आपको टोक रही हूं। केशव प्रसाद मौर्य जो कि उप मुख्यमंत्री हैं, वो ये लिख रहे हैं हर हर महादेव।
हर हर महादेव लिख रहे हैं कुमार अभिषेक, केशव प्रसाद मौर्य, उप मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश।
बिल्कुल
बड़े घटनाक्रम के तौर पर आज ASI की इस रिपोर्ट को देखा जा सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल अंजना देखिए,
अभिषेक।
बिल्कुल बहुत बड़े घटनाक्रम के तौर पर ही देखना पड़ेगा, क्योंकि ये ASI ने अब इस तरीके से इसे साबित कर दिया कि कोई प्री स्ट्रक्चर था, साफ-साफ टेंपल लिखा है, मंदिर था, और जो वर्तमान ढांचा है वो उसके भग्नावशेष से बनाया गया है। ये चीजें इसके रिपोर्ट में आई हैं अंजना। और आज जो वकीलों का पैनल था, जो विष्णु जैन के साथ था और जो साथ-साथ महिला याचिकाकर्ताएं हैं, ये सबकी सब बेहद ही खुश हैं। और इस वक्त मेरे साथ दो लोग मौजूद हैं। आ, हमारे साथ सुभाष नंदन चतुर्वेदी हैं। चतुर्वेदी जी, आ, जो अगर हम आपसे एक लाइन में पूछें कि भाई क्या सबसे अहम मिला है, तो आप क्या बताएंगे?
देखिए, सबसे अहम कुल मिला के पूरे जो ASI सर्वे ने अपनी रिपोर्ट कोर्ट में दाखिल किया है, उस सर्वे रिपोर्ट में प्राइमा फेसी जो माना है ASI ने कि ये पूर्व में मंदिर था और मंदिर को तोड़ के उसी के आधार पे मस्जिद बनाया गया है। पश्चिमी वाल जो है प्रमुख जो है सबसे बड़ा प्रमाण है, वो सारे मंदिर के ही हैं। पश्चिमी वाल जो आज भी दिखाई देते हैं, उस पश्चिमी वाल के ही आधार पर ऊपर जो गुम्बद बनाए गए हैं, प्लस तमाम खंभे जो तहखाने में हैं, वो खंभे जो है मंदिर के ही खंभे रहे और शेष रहे। उस मंदिर के खंभों पे ही जो है पूरा जो है बेसमेंट जो है तैयार किया गया उस मस्जिद का।
इस रिपोर्ट का अब क्या असर होगा बताइए?
ये रिपोर्ट हमारे लिए माइलस्टोन है। ये सारे प्रमाणित जो ASI ने वैज्ञानिक तरीके से प्रमाणित साक्ष्य जो है माननीय कोर्ट के समक्ष दाखिल किया है, ये सबसे बड़ा प्रमाण या कहा जाए सबसे बड़ा हथियार है। इन आधार पे ही
लेकिन शिवलिंग जैसी कोई चीज का जिक्र नहीं है, जबकि उस मंदिर का जिक्र है, शिवलिंग का जिक्र नहीं।
नहीं नहीं देखिए, ASI ने माना है कि जो है जो जीपीआरएस मशीनों की तकनीक से जो है तहखाने के अंदर या कहा जाए कि भूमि के अंदर जो उसने तमाम मूर्तियां पत्थरों को देखा और माना है कि तमाम हमारे देवता टूटे फूटे आज भी उसमें नीचे पड़े हुए हैं।
आ, अंजना, बहुत सारी चीजें मिली हैं। हमारे साथ सीता साहू हैं जो कि याचिका करता रही हैं। आज आप लोगों की जीत हो गई है, आपको लगता है अब आगे क्या करेंगी? क्योंकि आप लोग तो लड़ रही थी गौरी के लिए और अब तो पूरा मंदिर इस तरीके से आ रहा है कि वो अवशेष पर बना है वो ढांचा।
देखिए, शिव के साथ शक्ति और शक्ति के साथ शिव जुड़े हुए हैं, इन लोग को अलग नहीं किया जा सकता है। और रही बात हम लोग की जो पूजा पाठ का, तो हम लोग तो ये पहले से ही करें कि मंदिर था और ये चीज जान रहे थे। जब हम लोग सर्वे के दौरान अंदर अंदर जाते थे तो वहां देख के हम लोग के रोंगटे खड़े हो जाते थे, क्योंकि वहां पे इतनी सबूत थे। वहां पे टूटी हुई मूर्तियां पड़ी हुई थी, वहां पे टूटे हुए खंभे पड़े हुए थे, शिलापट पड़े हुए थे जिसमें संस्कृत भाषा में लिखा हुआ था। भाषा तो हम लोग नहीं पढ़ पा रहे थे, लेकिन ये पता चल रहा था कि ये हम लोग की भाषा में, मंदिर की जो भाषा लिखा थी उसमें भी था।
साथ में पुराने ना जाने कितने पुराने वहां पे सिक्के मिले हैं, शिवलिंग कई मिले हैं, और साथ में जो है उसके शिवलिंग के साथ साथ जो अर्धा रहता अर्धा भी मिला है। साथ में वहां पे जब हम लोग
तो अब आगे आप लोग क्या करेंगे? आप लोग आप लोग की लड़ाई तो बहुत सीमित दायरे में थी, अब तो पूरे मंदिर को कह दिया गया कि वो मंदिर ही था और अब ढांचे उसका जो बा, बाद का ढांचा है वो बाद में बना है।
देखिए, जो महाजिद है, मैं उसे गुलामी का प्रतीक मानती हूँ, शुरू से मानती हूँ। वो मुझे लगता है गुलामी का प्रतीक है, क्योंकि वो <clears throat> उस मंदिर का नाम ही ज्ञान वापी है। वहां पे ज्ञान का रस निकलता था, वो ज्ञान का प्रतीक मंदिर था। और आतताई जब आते थे ना, तलवार की नोक पे तलवार लेके आते थे और कुछ नहीं लेके आते थे, तलवार से काटते हुए जब वो करते थे तो वो हमारे मंदिरों को इसीलिए नाश करते थे कि हमारी संस्कृति को, हमारे सनातन को नष्ट कर सके। अब वही हो रहा था। तो अब ये बात जब सामने आ गई तो अत्यंत खुशी मिली। अब हम लोग जो वजू खाने में जो हम लोग के शिवलिंग शिवलिंग पड़ा हुआ है, जिसे बार बार फुहारा कह के हम लोग के दुख, हम लोग को दुख दिया जाता है, हमारे आस्था को ठेस पहुंचाया जाता है। अब हम लोग वहां भी चाहेंगे कि ऐसा ही जांच हो और पता चल जाए कि वो भी शिवलिंग है।
बिल्कुल। आ, आ, सुभाष जी, आ, ये बताइए कि यहाँ तक तो बात आ गई, आगे की भी आप कह रहे हैं कि अब क्या आगे कैसे ये लड़ाई आप लोगों की बढ़ेगी, क्योंकि ASI की रिपोर्ट आ गई।
देखिए, ASI का रिपोर्ट हमने कहा ना कि सबसे बड़ा प्रमाणित एविडेंस है। इस एविडेंस के ही आधार पर, यानी वैज्ञानिक तरीके से जो कोर्ट ने सर्वे कराया है, जांच कराया है, साक्ष्यों को जो उस परिसर में जो साक्ष्य हैं, उसमें जो निकल कर सारे साक्ष्य हैं वो प्रमाणित वैज्ञानिक तरीके से कोर्ट में दाखिल हो चुकी है। और कोर्ट इसी सारी चीजों को आधार बनाते हुए हमारी सफलता के ये सारे रास्ते मार्ग खुल जाएंगे। और कहा जाए, मैं पुनः कहना चाहता हूं, हमारे लिए माइलस्टोन है और इसी के आधार पर उस मंदिर जो ज्ञानवापी मंदिर है, उसकी जो लड़ाई हमारी साढ़े तीन सौ वर्षों से पूर्व से चल रही है, उसकी दशा दिशा तय होगी और पुनः जो है वो मंदिर हमें प्राप्त होगा।
एक चीज इसमें कहा गया कि बहुत सारे स्क्रिप्चर्स मिले हैं, स्कल्पचर्स मिले हैं, कहा गया कि तहखाने में मिट्टी के नीचे बहुत सारी चीज दबाई गई मिली हैं, कुएं मिले हैं, आ, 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 उसके अलावा कई पिलर्स मिले हैं जिसका इस्तेमाल हुआ है इस नए ढांचे के लिए। इन तमाम चीजों को पहले भी आप लोगों ने अपनी आंखों से देखा होगा और अब ये रिपोर्ट में पूरी तरीके से साबित हो गई है।
बिल्कुल, देखिए, हम लोगों ने पूर्व में भी साधारण जो सर्वे कमीशन था, ये जो खंबे हैं तहखानों के, जिनके आधार पर पूरा जो है मस्जिद का स्ट्रक्चर खड़ा है, ये सारी चीजें मंदिर के थे, मंदिर के ही खंबे अवशेष थे, जिन पे कलाकृतियां बनी थी, उन कलाकृतियों को मिटाने का प्रयास किया गया है। यानी कि पूर्व में भी सारी चीज थे, लेकिन वैज्ञानिक तरीके से जब प्रमाणित जो है कर दिया है ASI ने कि वो मंदिर के ही खंबे हैं, उनके ही अवशेष हैं।
लेकिन शिवलिंग कहीं नहीं मिला है, शिवलिंग का कोई जिक्र नहीं। जो आप कहते थे कि जो डोम है, जो मुख्य गुंबद है, उसके नीचे शिवलिंग हो सकता है, जीपीआर की जो रिपोर्ट है, ग्राउंड पेनेट्रेटिंग रडार, उससे तो कुछ ऐसा पता नहीं चला, ऐसा शुरुआती रिपोर्ट।
देखिए, तमाम पत्थरें जो शिलालेख मिले हैं मन, मूर्तियों के अवशेष मिले हैं, टूटे फूटे मिले हैं, पत्थरे मिले हैं, शिलालेख जिसपे तमाम चीजें लिखी हुई हैं, कुएं मिले हैं, ये सारी चीजें मिली हैं। शिवलिंग हटाया गया, क्या किया गया तोड़ने के बाद, ये तो एक जांच का विषय है। लेकिन अभी जो एविडेंस है, तमाम हमारी मूर्तियां मिली हैं, उसके नीचे पत्थरों के रूप में टूटे फूटे मिले हुए हैं, ऐसा जो है एसआई ने माना है। <coughs> और जो शिवलिंग वजू खाने में मिला है, वो शिवलिंग की भी एसआई जांच की मांग हम लोग वजू खाने का कर रहे हैं, जिस पर भी सुप्रीम कोर्ट में मामला पेंडिंग है।
तो अंजना, ये तमाम वकील हैं और ये जो महिलावादी हैं, वादिनी हैं, इन सभी लोगों ने इनकी खुशी को आप, आप समझ सकती हैं कि किस तरीके से आज जब ASI रिपोर्ट आई है तो ये पूरे, ये सभी के सभी लोग खुश हैं। अंजना।
बिल्कुल।